नमस्ते बच्चों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग अध्ययन करने वाले हैं हिंदी का पार्ट तेरह, जिसका नाम क्या है, ghadi ne khola raj। ठीक है, इसको लिखा है नीलम राकेश जी ने। यहाँ पर एक बड़ी अच्छी से कहानी दी गई है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देख लेते हैं कि ये जो नीलम राकेश जी हैं, इनका जन्म कब हुआ था। तो इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ बासठ बदायूं, उत्तर प्रदेश में। और इनकी रचनाएं देख लीजिए तो खुला आकाश, सुनो कहानी, बचपन की अनोखी छुट्टियाँ, ये सब इनकी रचनाएं हैं। इनका परिचय देख लेते हैं तो आप सुप्रसिद्ध साहित्यकार हैं। आपके लेखन में मानवीय संबंधों की अनूठी समझ दिखाई देती है। इस कहानी में एक मेहनती, ईमानदार एवं बहादुर लड़की की बहादुरी का वर्णन किया गया है। मतलब ये जो कहानी है ना, ये एक लड़की के ऊपर बेस्ड है जो कि बड़ी ही बहादुर रहती है, ईमानदार रहती है, बड़ी ही मेहनती रहती है। ठीक है, तो इसी लड़की के बारे में अभी आप लोग पढ़ोगे। तो चलो अभी बिना कुछ देरी किए शुरू करते हैं इस पार्ट को पढ़ना। बड़ी अच्छे से कहानी है, सब लोग एकदम ध्यान से सुनना। ठीक है, आप लोगों को इससे एक प्रेरणा मिलेगी कि आप लोगों को भी इस लड़की के जैसा ही बनना चाहिए। शुरू करें, चलो देखो बच्चों, यहाँ पे पहला पैराग्राफ क्या दिया गया है। मीनल गो मीनल गोरखपुर जिले के एक गांव में रहती थी। वह बहुत मेहनती लड़की थी। पढ़ने में उसका खूब मन लगता था। माँ के कामों में हाथ बटाने के बाद वह नियम से विद्यालय जाती थी। देखो बच्चों, यहाँ पे एक लड़की की बात की जा रही है, मीनल की। तो मीनल कहाँ पे रहती थी? तो गोरखपुर जिले के एक गांव में रहती थी और वह बहुत ही मेहनती लड़की थी। कैसी लड़की थी वो? बड़ी ही मेहनती लड़की थी। ठीक है, पढ़ने में उसका खूब मन लगता था और पढ़ने में उसका बहुत ज़्यादा मन लगता था। माँ के कामों में हाथ बटाने के बाद वह क्या करती थी? नियम से विद्यालय जाती थी, यानी कि कभी भी नागा नहीं करती थी। एक तो देखो, वो माँ के कामों में हाथ भी बटाती थी, घर का काम भी करती थी और रोज स्कूल जाती थी। कभी भी ऐसा नहीं होता था कि वो छुट्टी करे। ठीक है, रोज की तरह मीनल विद्यालय जाने के लिए घर से निकली। वह तेज चल रही थी क्योंकि आज उसे निकलने में आज उसे निकलने में देर हो गई थी। देखो बच्चों, क्या हुआ कि रोज की तरह मीनल जैसे विद्यालय जाती थी उसी तरीके से वो अपने घर से निकली, लेकिन आज वो तेज तेज चल रही थी। क्यों तेज तेज चल रही थी? क्योंकि आज उसको घर से निकलने में देरी हो गई थी, इसके लिए वो तेज तेज से चल रही थी। माँ की तबीयत खराब होने के कारण आज सारा काम उसे ही निपटाना पड़ा था। उसको लेट क्यों हुआ था? क्योंकि उसकी माँ की तबीयत खराब थी और माँ की तबीयत खराब थी, इसके कारण घर का सारा काम उसी को करना पड़ा था, इसीलिए वो उसको लेट हो गया था और वो तेज़ तेज़ चल रही थी। तिराहे पर आकर, तिराहे मतलब क्या होता है बच्चों, जहाँ से तीन रास्ते निकलते हुए, एक इधर से, एक इधर से, एक इधर से, ऐसे करके। ठीक है, समझ में आया? तो तिराहे पर आकर के वह क्या हो गई, खड़ी हो गई। तिराहे पर आकर वह कुछ पल ठिठकी। ठीक है, तिराहे पर आकर के वो कुछ पल ठिठकी, मतलब वो सोच रही है कि वो किधर जाए। उसके विद्यालय पहुंचने के दो रास्ते थे, मतलब दो रास्ते थे। ये देखो तिराहे पे वो आ गई है, तीन रास्ते इधर उधर गए हैं, लेकिन उसके स्कूल जाने के दो रास्ते थे। ठीक है, फिर एक पक्की सड़क वाला जिससे वह रोज जाती थी, परंतु यह लंबा रास्ता था, दूसरा रास्ता छोटा था। उसे विद्यालय समय पर पहुँचा जा सकता था। यह एक पगडंडी थी जो जंगल से होकर के जाती थी। देखो बच्चों, एक जो सड़क थी वो तो पक्की वाली सड़क थी, ठीक है, तो जिससे वो रोज स्कूल जाती थी, लेकिन आज उसको लेट हुआ था ना, तो वो सोच रही थी कि दूसरे रास्ते से जाए जो पक्की सड़क नहीं थी, कच्ची थी, मतलब एक पगडंडी सी थी, एक छोटा सा रास्ता था और जो जंगल से होकर के जाता था, है ना। आपके भी स्कूल जाने के दो रास्ते होते होंगे। जब मैं भी आप लोगों के जैसे छोटी थी ना, तो मेरे भी स्कूल जाने के दो रास्ते थे। एक तो शॉर्टकट था जो एकदम सुनसान रहता था, और एक तो पूरा चहल पहल एक लंबा वाला रास्ता था, ठीक है। तो हाँ, मैं भी कभी इसी की तरह मिनल की जगह, मिनल की तरह कभी बड़े वाले रास्ते से जाती थी, लंबे वाले से, कभी छोटे वाले रास्ते से ही चली जाती थी, ठीक है। तो मिनल भी अभी सोच रही है कि कौन से रास्ते से जाए, क्योंकि अगर वो छोटे वाले रास्ते से जाएगी, मतलब वो पगडंडी वाले, वो जंगल वाले रास्ते से जाएगी ना, तो वो बड़ी जल्दी पहुँच जाएगी। लेकिन अगर वो लंबा वाला रास्ता तय कर, अगर वो लंबे वाले रास्ते से जाती है, पक्की सड़क से जाती है, तब तो आज उसको लेट हुआ ही, ऐसा समझो आप, ठीक है। तो अभी वो सोच रही है, देखो क्या करती है। मिनल बहादुर लड़की थी। अब यहाँ पे मिनल की बात की जा रही है। मिनल कैसी लड़की थी? बहादुर लड़की थी, डरने वाली बिल्कुल भी नहीं थी। उसने उसने जंगल से जाने का फैसला किया। उसने क्या फैसला किया कि वह जंगल से जाएगी। वह आगे बढ़ गई। थोड़ी दूर जाने के बाद जंगल घना होने लगा। रह रहकर जंगली जानवरों की आवाज़ सुनाई देने दे, आवाज़ें सुनाई देती। निडर मिनल सतर्कता से चारों ओर देखती हुई आगे बढ़ती जा रही थी। अचानक उसकी नज़र किसी चमकती हुई चीज पर पड़ी। वह धीरे धीरे उस ओर बढ़ी। पास पहुँचने पर उसके आश्चर्य का ठिकाना न रहा। वह एक सुंदर सुनहरी घड़ी थी। देखो बच्चों, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि मिनल कैसी लड़की थी, तो मिनल बड़ी ही बहादुर लड़की थी। उसने क्या तय किया कि वो जंगल से ही जाएगी। फिर वो आगे बढ़ जाती है उस रास्ते पे। थोड़ी दूर जाने के बाद क्या होता है कि जंगल एकदम घना होने लगा, है ना, और रह रह करके जंगली जानवरों की आवाज़ें भी सुनाई देने लगी। लेकिन मिनल कैसी लड़की थी? बहादुर लड़की थी, वो डरने वाली बिल्कुल भी नहीं थी, ठीक है। वो एकदम बढ़ती जा रही थी अपने अपने लक्ष्य की ओर, अपने स्कूल की तरफ वो बढ़ते जा रही थी। लेकिन साथ साथ में वो चौकन्नी भी थी, वो इधर उधर अपने आजू बाजू देख रही थी कि कहीं किधर से कुछ आ तो नहीं रहा है। तभी क्या होता है कि अचानक से उसको एक चमकती हुई चीज़ दिखाई देती है। तो फिर जब उसने वो देखा तो उसके आश्चर्य का ठिकाना ना रहा। वह बड़ी ही आश्चर्यचकित हो गई। वह एक फिर उसने पास में जाकर के देखा, ठीक है, पास में जाकर के वो देखती है तो वो क्या थी, एक घड़ी थी, ठीक है। वह एक सुंदर सुनहरी घड़ी थी, मतलब सुनहरी यानी चमकने वाली घड़ी थी।
एक पल को मीनल के मन में विचार आया कि शायद यह घड़ी सोने की है, यदि यह उसे मिल जाए तो उसकी गरीबी दूर हो जाएगी। मतलब मीनल के मन में एक विचार आया, थोड़े देर के लिए आया, एक पल मतलब थोड़े ही समय के लिए आया, फिर वो विचार उसके मन से निकल गया कि क्या सोचा उसने कि शायद यह घड़ी किसकी है, सोने की है, क्योंकि वो चमक ही ऐसी रही थी ना, और सोना कैसे चमकता है, तो वो चमक रही थी, तो इसको लगा कि शायद यह घड़ी सोने की है। और फिर वो बोल रही है कि मतलब अपने मन में ये सोच रही है कि अगर वो उसको वो घड़ी मिल जाए तो वो क्या हो जाएगा, जो इतनी गरीब है बेचारी उसकी गरीबी क्या हो जाएगी, दूर हो जाएगी। तुरंत ही उसे बड़ों की कही बात याद आ गई। कौन सी बात याद आई कि लालच बुरी बला है, मतलब ये अपने बड़ों का भी, बड़ों की भी बातें सुना करती थी, ठीक है। तो उसके मन में ये तो विचार आया कि अगर वो घड़ी उसको मिल जाए तो उसकी जो गरीबी है वो दूर हो जाएगी। लेकिन फिर अगले ही पल उसके मन में ये ख्याल आया कि ये मतलब उस, उसके बड़ों ने बताया था ना कि लालच क्या है, बुरी बला है, ठीक है। तो वो जब उस बात को उसने याद किया तभी उसके मन से वो ख्याल उठ गया कि वो उसको घड़ी मिल जाए, ठीक है, वो भूल गई उसको। जल्दी से मीनल चारों ओर देखने लगी कि शायद इस घड़ी का मालिक कहीं आसपास दिख जाए। उस घने जंगल में उसे दूर दूर तक कोई इंसान नहीं दिखा। फिर मीनल क्या सोचती है कि मीनल इधर उधर देखने लगी कि कहीं इस घड़ी का कोई मालिक मुझे मिल जाए, जो इस घड़ी का मालिक हो, जिसकी यह घड़ी हो। इधर उधर देखने लगी, लेकिन उस घने जंगल में उसको कोई भी दिखाई नहीं दिया, ठीक है, क्योंकि वो वो जंगल था ना, जंगल में इंसान कहाँ रहते, तो उसको कुछ भी दिखाई नहीं दिया। मीनल ने घड़ी को अपने प्रधानाचार्य को देने का निर्णय लिया। अभी जो मीनल थी उसने निर्णय लिया, उसने एक डिसीजन लिया कि वो क्या करेगी, वो जो घड़ी है अपने प्रधानाचार्य यानी प्रिंसिपल सर को दे देगी। वे शायद घड़ी को उसके मालिक तक पहुंचा दे, है ना। वो सोच रही थी कि वो क्या करेंगे, वो इस घड़ी को जो इसका मालिक है उसको उस तक शायद से ये वो पहुंचा दे, इसलिए उसने क्या किया, उसने सोचा कि वो इस घड़ी को अपने सर को दे देगी। जिसकी इतनी महंगी घड़ी खोई होगी वह बेचारा कितना परेशान हो गया होगा, सोचकर मिनल दुखी हो गई। अभी मिनल क्या सोच करके दुखी हो गई कि जिसकी इतनी महंगी घड़ी खो गई है, सोने की घड़ी, वो बेचारा कितना दुखी हो रहा होगा, कितना परेशान हो रहा होगा, और यह सोच करके मिनल भी दुखी हो गई, ठीक है। फिर क्या होता है बच्चों, अभी देखना मिनल कितनी बहादुरी दिखाएगी, अभी आप देखना आगे। विद्यालय पहुंचते ही मिनल सीधे प्रधानाचार्य के पास गई और उन्हें पूरी बात बताकर घड़ी दे दी। प्रधानाचार्य उसकी ईमानदारी से प्रसन्न हुए और उसे लेकर पुलिस थाने चले गए। वह घड़ी देखते ही इंस्पेक्टर चौंक पड़ा। क्या हुआ बच्चों, जो मिनल थी वो स्कूल गई और जाते ही अपने सर को, प्रिंसिपल सर को सारी बातें उसने बता दी और वो घड़ी भी दे दी। तो ये सुन करके, मतलब मिनल की ईमानदारी को देख करके, क्योंकि इसको इतनी महंगी घड़ी मिली पर इसने उसको लिया नहीं, बल्कि उस घड़ी के मालिक मालिक के बारे में सोच रही है कि जिसकी ये घड़ी खोई होगी वो कितना परेशान होता होगा। तो इसके वजह से जो प्रिंसिपल सर थे वो बड़े ही प्रसन्न हुए, बड़े ही खुश हुए मिनल के ऊपर और वो दोनों मतलब सर मिनल को लेकर के पुलिस स्टेशन गए, ठीक है। अरे यह तभी वो इंस्पेक्टर साहब ने जब उसको देखा उस घड़ी को ना तो एकदम से वो चौंक पड़े और क्या कहते हैं, अरे यह घड़ी आपको कहाँ मिली? पूछ रहे हैं, अरे यह घड़ी आपको कहाँ मिली? मुझे नहीं, इस बच्ची मीनल को यह घड़ी जंगल में मिली है, यह उसे मालिक तक पहुंचाना चाहती है। प्रधानाचार्य ने स्नेह से मीनल के सिर पर हाथ फेरते हुए कहा। क्या कहते हैं, जब इंस्पेक्टर साहब ने पूछा कि अरे ये घड़ी आपको कहाँ से मिली, तो प्रधानाचार्य ने बताया कि यह घड़ी मुझे नहीं बल्कि ये मीनल को मिली है, जंगल में जंगल में से मिली है और ये क्या करना चाहती है, ये इस घड़ी को उसके मालिक तक पहुंचाने जा पहुंचाना चाहती है। और ये कहते हुए उन्होंने मीनल के सिर पे ऐसे करके हाथ फेरा, ठीक है। देखो अभी आगे क्या होता है, बेटा क्या आप हमें उस जगह पर पहुंचा सकती हैं जहां से आपको यह घड़ी मिली है? देखो अभी इंस्पेक्टर साहब मीनल से पूछ रहे हैं कि बेटा क्या आप हमको उस घड़ उस जगह पे पहुंचा सकते हो जहां से ये घड़ी मिली है? तो मीनल कहती है हाँ अंकल चलो, ठीक है। ऐसा कह के वो लोग चले जाते हैं। फिर क्या होता है देखिए यहाँ पे, क्या बात है इंस्पेक्टर साहब, आप कुछ परेशान लग रहे हैं। प्रधानाचार्य अपनी जिज्ञासा दबा नहीं पाए। फिर जो प्रधानाचार्य थे, ठीक है, उनके मन में जिज्ञासा हुई, उनको जानने की इच्छा हुई कि क्या बात है, ऐसा इंस्पेक्टर साहब क्यों बोल रहे हैं इस घड़ी को देख करके, ठीक है। तो उन्होंने पूछा कि क्या बात है इंस्पेक्टर साहब, आप कुछ परेशान लग रहे हैं। मुझे लगता है यह घड़ी जानकी दास की है। फिर जो ये थे इंस्पेक्टर साहब, वो कहते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि ये घड़ी किसकी है, जानकी दास जी की है। वही सर्राफा वाले जानकी दास, उन्हें मैं जानता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने ये जो प्रधानाचार्य वो कहते हैं अरे वही वो सर्राफे वाले जानकी दास, उनको तो मैं जानता हूँ। हाँ वही, कल रात उनका अपहरण हो गया। इंस्पेक्टर साहब बोल रहे हैं हाँ वही जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, जानकी दास वही है, उनका कल रात को क्या हो गया, अपहरण, यानी कि वो किडनैप हो गए थे। क्या प्रधानाचार्य की आंखें खुली रहेगी? फिर प्रधानाचार्य एकदम से चौंक करके कहते क्या, ठीक है, उनकी आंखें एकदम से खुली की खुली ही रह गई। मुझे लगता है इस घड़ी में कुछ सुराग, उस इस घड़ी से कुछ सुराग, हमें कुछ सुराग मिल जाएगा। मीनल बेटा आप मेरे साथ चलिए, मैं जंगल में उस स्थान को देखना चाहता हूँ जहाँ यह घड़ी मिली थी। फिर यहाँ पे इंस्पेक्टर साहब कहते हैं कि हमें ऐसा लगता है, मुझे ऐसा लग रहा है कि इस घड़ी से हमको कुछ ना कुछ सुराग तो मिल ही सकता है, है ना, जिससे हम लोग जो जानकी दास हैं उन तक पहुंच पाए, ठीक है, कोई ना कोई सुराग तो हमको मिल ही जाएगा। फिर इंस्पेक्टर साहब ने बोला कि मिनल बेटा आप मेरे साथ चलो और मुझे दिखाओ कि ये घड़ी आपको कहाँ पे मिली थी।
ठीक है, इंस्पेक्टर साहब मैं भी आपके साथ चलूँगा, अपने विद्यालय की बच्ची को मैं अकेले खतरे में नहीं भेज सकता, प्रधानाचार्य जल्दी से बोले। ठीक है, जब इंस्पेक्टर साहब ने कहा कि मिनल चलो हमारे साथ, तभी जो प्रधानाचार्य रहते वो कहते हैं कि रुकिए इंस्पेक्टर साहब मैं भी आपके साथ चलूँगा, ये हमारे स्कूल की बच्ची है मिनल, मैं इसको ऐसे अकेला नहीं छोड़ सकता, मैं भी आपके साथ चलूँगा। ठीक है, वैसे हम मीनल का पूरा ख्याल रखेंगे, फिर भी आप चल सकते हैं। फिर इंस्पेक्टर साहब ने कहा वैसे तो हम मीनल का पूरा ख्याल रखेंगे, इसको कुछ भी होने नहीं देंगे, लेकिन फिर भी अगर आपको आना है तो आप हमारे साथ आ सकते हैं। पुलिस के सिपाहियों के साथ गाड़ी में बैठकर तीनों जंगल पहुंच गए। और उसके बाद क्या होता है कि पुलिस के सिपाहियों के साथ ये लोग बैठ करके कहाँ पे पहुंच चले गए, मतलब जंगल में पहुंच गए। ठीक है, पगडंडी के पास पहुंचकर जीप छोड़ दी। और पगडंडी यानी जो छोटा रास्ता था वहां तक जब पहुंचे ये लोग तो जीप उन्होंने छोड़ दी। इंस्पेक्टर के निर्देश के अनुसार पगडंडी पर आगे आगे मिनल, प्रिंसिपल साहब और सादे वस्त्र में इंस्पेक्टर चलने लगे। यानी कैसे ये लोग चल रहे थे तो देखो, पगडंडी पर आगे आगे मिनल चल रही थी, क्योंकि मिनल मिनल ही वो रास्ता जानती थी ना। फिर प्रिंसिपल साहब और सादे वस्त्र में, यानी पुलिस के वस्त्र नहीं था, उनका सादा वस्त्र था। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि पुलिस लोग ऐसे ही कुछ भी पहन के घूमा करते हैं, कुछ भी मतलब घर का कपड़ा पहने रहते हैं, वो अपना यूनिफॉर्म नहीं पहने रहते, तो ऐसे ही इंस्पेक्टर साहब सादे वस्त्र में चल रहे थे। ठीक है, उनसे एक निश्चित दूरी बनाकर पेड़ों की ओट में पुलिस का दस्ता आगे बढ़ने लगा। मतलब जो पोड़े, जो ये पुलिस का दस्ता था, मतलब पुलिस के जो ये लोग सिपाही थे, वो लोग भी उनसे एक दूरी बना करके चलने लगे। जैसे आप लोग देखते होंगे अगर चोर को पकड़ना रहता है तो पुलिस सादे वस्त्रों में होती है, फिर उसके पीछे से पूरी टीम लगी होती है, लेकिन किसी को पता नहीं होता कि वो पूरी टीम है। जब वो इशारा देते हैं ना तो पूरी टीम बाहर निकल करके आती है। ठीक है, तो ऐसे करके वो टीम भी अभी धीरे धीरे चल रही थी, मतलब ये लोगों से दूरी पे कोई देखे तो पहचान नहीं पाएगा कि ये पुलिस की टीम पीछे इनके है। ठीक है, ऐसे। मिनल बेटा तुम्हें जगह याद है, हम काफ़ी घने जंगल में आ गए हैं, इंस्पेक्टर ने पूछा। फिर इंस्पेक्टर मिनल से पूछते हैं, मिनल बेटा क्या आपको वो जगह याद है, क्योंकि हम लोग तो घने जंगल में आ गए हैं। तो मिनल कहती है हाँ अंकल, वहाँ दूर देखिए उस बरगद के नीचे मुझे वह घड़ी मिली थी, वहीं से पगडंडी दाहिने मुड़ती है। तो ये मिनल कहती है हाँ अंकल, वहाँ पर दूर देखिए उस बरगद के नीचे मुझे वह घड़ी मिली थी और वहीं से पगडंडी दाहिने मुड़ती है। बता रही है कि वहीं से वो जो पगडंडी है वो दाहिने मुड़ती है। फिर मिनल की बताई दिशा में सब सतर्क निगाहों से देखने लगे। मतलब मिनल ने जिधर बताया था सब लोग एकदम ध्यान से सतर्क सावधान होकर के उसी की तरफ देखने लगे। धीरे धीरे वो बरगद के नीचे पहुंच गए और धीरे धीरे वो बरगद के पेड़ के नीचे पहुंच गए। यहाँ तो कुछ भी नहीं है, प्रिंसिपल साहब बोले। फिर प्रिंसिपल साहब कहते हैं कि अरे यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है।
इशारे से उन्हें चुप करा, चुप कराते हुए इंस्पेक्टर ने पैरों के निशान की ओर इशारा किया। फिर जो इंस्पेक्टर साहब थे उन्होंने इशारों इशारों में उनको चुप कराया कि कुछ बोलो मत, क्योंकि यहाँ पे कोई भी हो सकता है, है ना। तो उनको चुप कराया और पैरों के निशान जो वहाँ पे थे उसकी तरफ उन्होंने इशारा किया कि वो देखो पैरों के निशान। अभी इंस्पेक्टर इधर उधर देख ही रहे थे कि अचानक बरदर के, बरगद के ऊपर से दो व्यक्ति नीचे कूद पड़े। यानी जो इंस्पेक्टर साहब थे अभी वो इधर उधर देख ही रहे थे कि कुछ तो मिल जाए, तब तक क्या होता है कि बरगद के ऊपर से दो व्यक्ति नीचे की तरफ कूद पड़े। कौन हो तुम लोग, यहाँ जंगल में क्या कर रहे हो? उनमें से एक कड़क करके बोला। ठीक है, उनमें से एक कड़क करके एकदम कड़क आवाज में क्या कहता है कि अरे कौन हो तुम लोग, ठीक है, ऐसे करके उसने पूछा। क क क कुछ कुछ नहीं, हाँ हाँ हम गांव जा रहे हैं। इंस्पेक्टर ने डरने का अभिनय किया। अभी देखो जो इंस्पेक्टर साहब है ना, वो डरने का नाटक करते हुए कहते हैं क क क क कुछ, हाँ हाँ हम हम गांव जा रहे हैं। ठीक है, इंस्पेक्टर ऐसे डरने का नाटक करते हैं। यह बच्ची कौन है, वह फिर गरजा। फिर वो एकदम गरज करके बोलता है ये बच्ची कौन है? तो इंस्पेक्टर साहब डरते हुए कहते हैं यह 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 मेरी भतीजी है। ठीक है, ऐसे डर डर के बोल रहे हैं। कहते हुए इंस्पेक्टर ने मीनल को अपने पास, अपने, और ये कहते हुए उन्होंने मीनल को अपने पास ले लिया और उसके हाथ में एक सीटी दे दी। ठीक है, ऐसा करते हुए वो सीटी उसने पकड़ा दी। इंस्पेक्टर साहब ने मीनल को वो सीटी पकड़ा दी। इन्हें भी वहीं ले चलो, काले आदमी ने आदेश दिया। फिर उसमें से एक काला आदमी था जिसने आदेश दिया कि चलो इनको भी वहीं पर लेकर के चलो। ठीक है, तो इंस्पेक्टर ने प्रिंसिपल एवं मिनल को विरोध न करने का इशारा किया। प्रिंसिपल व इंस्पेक्टर रुमाल से बांध दिए गए थे। उनके पीछे पीछे पास आकर वे बोले यहीं रुक जाओ। देखो क्या होता है कि जो इंस्पेक्टर जी थे उन्होंने प्रिंसिपल और मिनल को एकदम शांत रहने के लिए कहा कि आप लोग इसका विरोध ना करें। ठीक है, इशारों इशारों में उन्होंने बोल बोल दिया कि जाने दो, क्योंकि जब ये लोग उसको लेकर के जाएंगे, इन लोगों को लेकर के जाएंगे, तभी तो इनको पता चलेगा कि सेठ जानकी दास को छुपा कहाँ रखा है। ठीक है, तो अभी ये लोग बता देंगे कि ये लोग कौन है, तब तो ये लोग उधर लेकर के जाएंगे ना, इसलिए उन्होंने शांत रहने का इशारा किया। ठीक है, और इनके पीछे पीछे आकर के एक जगह पे क्या कहते हैं कि यहीं रुक जाओ। दोनों ने मिलकर उस घने घनी झाड़ी को हटा दिया। मतलब वो वहाँ पे पहुंचे घनी झाड़ी के पास और दोनों ने मिलकर के उस घनी झाड़ी को, जो घनी सी झाड़ी थी, उसको हटा दिया। देखते ही देखते वहाँ एक बड़ी सी गुफा दिखाई देने लगी और जब उस झाड़ी को हटाया गया तो देखते ही देखते वहाँ पर एक बड़ी सी गुफा दिखाई देने लगी। गुफा के अंदर एक व्यक्ति को हाथ पैर बांधकर एक कोने में बिठा बिठा रखा था। और वो लोग क्या देखते हैं कि गुफा के अंदर एक आदमी को उसके हाथ पैर बांध करके एक कोने में उन लोगों ने बिठा रखा था।
बाहर की ओर उसकी पीठ थी। उसके बाद दो अन्य व्यक्ति बैठे हुए, उसके पास दो अन्य व्यक्ति बैठे हुए थे। उन लोगों को देखते ही उनका मुखिया गरजा। देखो क्या होता है कि बाहर की ओर उसकी पीठ थी, बाहर की ओर, हाँ, और उसके पास दो अन्य व्यक्ति भी बैठे थे, यानी उसके जो वो रस्से से बंधा हुआ था उसके पास दो और लोग भी बैठे थे। उन लोगों को देखते ही जो मुखिया था उस टीम का, वो एकदम से गरजता है, यानी जोर का कहता है, क्या कहता है, इन लोगों को यहाँ क्यों लाए हो बॉस, ये लोग बरगद के नीचे कुछ ढूंढ रहे थे। बॉस की त्योरियां चढ़ गई। क्या होता है, इसने पूछा ना कि इन लोगों को यहाँ क्यों लाए हो, तो ये कहता है, जो आदमी है जो लेकर के आए, कहता है बॉस, कहते हैं ना गुंडे लोग अपना जो उनका मेन मालिक रहता है उसको बॉस कहते हैं ना, तो ये कहता है कि बॉस ये लोग बरगद के नीचे, जो बरगद का झाड़ है वहाँ पे कुछ ढूंढ रहे थे। तो फिर जो बॉस थे वो उनकी त्योरियां चढ़ गई, मतलब वो एकदम और भी टनटना गए, एकदम उनको गुस्सा आ गया। इसी समय इंस्पेक्टर ने मिनल को इशारा कर दिया, वह जोर जोर से सीटी बजाने लगी। बॉस ने चील की तरह झपट कर उससे सीटी छीन ली और जोर से चीखा। फिर इंस्पेक्टर साहब ने मिनल की ओर इशारा कर दिया सीटी बजाने का, तो मिनल जोर जोर की सीटी बजाने लगी, ठीक है। तभी बॉस उसकी तरफ एकदम से झपटा, वो सीटी ले लिया उसने और खूब जोर से चीखा, चिल्लाया, ठीक है, मिनल को चिल्लाया। क्या कहता है, यह क्या हरकत है, सीटी क्यों बजा रही हो, पूछा उसने। अरे ये क्या हरकत है, तुम सीटी क्यों बजा रही हो। मिनल बुरी तरह से डर गई। मिनल बहुत ही डर गई जब उसने ये डांट सुनी। तो इंस्पेक्टर साहब ने बात संभाली और कहा कि बच्ची है साहब, डर गई, उसके मुंह में सीटी थी, घबराहट में बजने लगी, अब नहीं बजाएगी। बॉस ने घूर कर इंस्पेक्टर को देखा, फिर अपने आदमियों से बोला, बांध दो इन्हें भी यहीं, ठीक है। बॉस ने क्या किया, इंस्पेक्टर साहब को देखा और अपने आदमियों से बोला कि इन सभी को भी बांध दो यहीं पे। छिन जाने से पहले सीटी अपना काम कर चुकी थी, मतलब अ, सीटी छीन जाने से पहले सीटी अपना काम कर चुकी थी, यानी सीटी तो बज चुकी थी और वो जो सिपाही थे उनके कानों में जा चुकी थी, मतलब वो लोग अभी आने ही वाले थे, किसी भी क्षण आ सकते थे, इनके ऊपर हमला कर सकते थे। सीटी का संकेत पाते ही पुलिस के दस्ते ने चारों ओर गुफा, चारों ओर से गुफा को घेर कर धावा बोला। मतलब जब सीटी बजी उसके तो समझ गए कि ये लोग इशारा कर रहे हैं, तो उन्होंने क्या किया, गुफा को चारों ओर से घेर करके धावा बोला, यानी उनके ऊपर हमला किया। अचानक हुए आक्रमण से अपहर अपहरणकर्ता घबरा गए, और अचानक से जब किसी के ऊपर हमला होता है तो वो तो घबराना तो स्वाभाविक है, तो ये लोग भी घबरा गए। उन्हें भागने का मार्ग भी, भी नहीं मिला, क्योंकि चारों ओर से पुलिस फोर्स ने घेर लिया था ना, तो उनको निकलने का उनको कहीं से भी मार्ग नहीं मिला। वे चारों रंगे हाथों पकड़े गए। सेठ जानकीदास को मुक्त करा लिया गया। इस सफलता का सेहरा मीनल के सिर बंधा, मतलब उन्हें भागने का मौका भी नहीं मिला और वो जो चार थे वो एकदम सफलतापूर्वक यानी उनको पकड़ लिया गया। सेठ जानकी दास, दास को मुक्त करा लिया गया, उनको आज़ाद करा लिया गया। और इस सफलता का सेहरा किसके सिर बंधा, तो मिनल के सिर बंधा, क्योंकि मिनल की वजह से तो ये तीनों किडनैपर्स पकड़ा पाए थे, अगर मिनल नहीं होती तो नहीं पकड़ा पाते, ठीक है।
और अगले दिन क्या होता है? तो अगले दिन हर तरफ मिनल की ईमानदारी और हिम्मत की चर्चा हो रही थी। विद्यालय की ओर से उसे एक साइकिल पुरस्कार स्वरूप दी गई। विद्यालय की ओर से उसको प्राइज के रूप में क्या दिया गया? साइकिल भी दी गई। पुलिस अधीक्षक द्वारा भी वह सम्मानित की गई। ठीक है, जो पुलिस अधीक्षक थे उन्होंने भी उसको सम्मानित किया। सेठ जानकी दास तो इतने अभिभूत थे कि उनके मुंह से शब्द ही नहीं फूट रहे थे। मतलब वो इतने प्रसन्न थे कि वो उनको समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या बोले। अब मिनल उनके लिए अपनी बेटी के समान थी और अब वो मिनल मिनल को अपनी बेटी मानते थे क्योंकि उन्होंने ही, मिनल ने ही उनकी जान बचाने में मदद की थी ना। इन सबसे अलग मिनल प्रसन्न थी, वह समाज के लिए कुछ कर सकी। और इन सभी से अलग जो मिनल थी वो एकदम खुश थी क्योंकि उसने समाज के लिए कुछ किया, तो उसको इस बात की बड़ी खुशी थी कि मैं किसी के काम तो आई। ठीक है बच्चों, तो ये थी मिनल की कहानी। तो मिनल से आप लोगों ने क्या सीखा कि आप लोगों को भी ऐसे ही बहादुर बनना चाहिए, किसी से भी डरना नहीं चाहिए, समझे? अभी मिनल जंगल वाले रास्ते से गई तो मैं आप लोगों को ये नहीं बोलूँगी कि आप जंगल के रास्ते से जाना, आपको पक्की सड़क से ही जाना चाहिए, है ना? समझ में आया? दुर्घटना से देर भली, मतलब जंगल से जाओगे हो सकता है आपको कुछ खतरा हो जाए, इसीलिए पक्की सड़क से जाओ, एकदम सुरक्षित जाओ, सुरक्षित आओ। ठीक है, चलो अभी शब्द वाटिका देख लेते हैं बच्चों। तो तिराहा मतलब जहाँ तीन रास्ते मिलते हैं, पगडंडी यानी पैदल चलने का रास्ता, सतर्कता यानी सजगता, हाथ बटाना मतलब सहायता करना, धावा बोलना यानी हमला करना, सफलता का सेहरा बांधना यानी श्रेय मिलना। और यहाँ पे और भी शब्द है, दस्ता यानी दल, मुखिया यानी गांव का प्रमुख, अभिभूत यानी प्रभावित। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे ये जो आपका पार्ट है ये कंप्लीट होता है और मैं ऐसा उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ठीक है बच्चों, तो चलो अभी हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्ते।